Hello students, in today's video we will find out the cube root of 8 with the help of prime factorization method. ठीक है तो prime factorization method की मदद से हमें 8 का क्यूब रूट निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें प्राइम फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे 8 के। सिंपल, टू टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, ठीक है। तो इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, एट कब आएगा जब हम टू को तीन बार मल्टीप्लाई कराएँगे, मतलब एक ट्रायड बन जाएगा, ठीक है। जहाँ पे तीन नंबर या फिर तीन चीज़ें एक जैसी हों उसे ट्रायड बोलते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे कुछ और होता लाइक फोर इंटू फोर इंटू फोर, वो भी तीन बार लिखते हैं हम, ठीक है। अगर अगर क्यूब रूट होता तो किसी का, लेकिन यहाँ पे तो एट की बात की है तो हम सिंपल एट ही बात करते हैं। यहाँ पे तीन नंबर में हमें मिल गई जिसे हम ट्रायड कह रहे हैं। अब इन नंबरों को हम किस तरह से लिख सकते हैं, तीन बार लिखने से अच्छा है कि टू क्यूब लिख लूँ मैं, ठीक है, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब ये क्यूब जब इधर शिफ्ट करोगे, ये पावर दूसरी तरफ जाती है तो कैसे हो जाती है, one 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 upon three हो जाएगी। इधर क्या बचेगा, वन ही बचेगा, या फिर टू की पावर वन बोल लो या फिर टू बोल लो, एक ही बात है, है कि नहीं। अब इस eight to the power one, eight to the power one upon three को किस तरह से लिख सकते हो आप, क्यूब रूट ऑफ एट, ये, और टू की पावर वन क्या होगा, टू होगा। सो फाइनली आपका आंसर आ गया cube root of eight with the help of prime factorization method, answer is two. Hope so आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।